लोटस सायरवेदा इंडिया में आपका बबस्य स्वागत है मैं हूँ उद्पन चौधरी आज हम बात करेंगे दूद और खजूर की इसके क्या फाइदे होते हैं कहां कहां फाइदे होते हैं यह मैं सब आपको बताने जा रहा हूँ आए बीडियो श्टार्ट करते हैं खजूर पोसक तत्तों से भरपूर होता है इसकी तासीर बेहद गरम होती है इसलिए सर्दियों में खजूर खाने से सरीर को कई लाब मिलते हैं आपको बता दें कि खजूर में फाइवर और एंटि अक्सिदेंट काफी अधिक मातरा में पाये जाते हैं इसके अलाबा खजू खजूर, कैलोरी, काप्स, फाइवर, प्रोटीन, पोटेसियम, मैंगनेसियम का भी अच्छा सोर्स होता है खजूर में कॉपर, मैंगनीच, आईरन और विटामिन बीव होता है बैसे तो खजूर को सीधे तोर पर भी खाया जा सकता है लेकिन कई लोग खजूर को हल्वा तो कोई लड़ू के रूप में खाता है इसके अलावा आप चाहें तो खजूर को दूद के साथ मिलाकर भी खा सकते हैं रोजाना दूद और खजूर को एक साथ खाने से आपके सुरीर को कई लाप मिलते हैं इससे आपको दूद और खजूर में मौजूद सभी पोसकतत एक आप खजूर को दूद में विवो कर खा सकते हैं तो चले जानते हैं खजूर को रात भर दूद में विवो कर खाने के फाइदे तो सबसे बड़ा फाइदा है आपका मसल्स का विकास होता है अगर आप दूद में भीगे हुए खजूर खाएंगे तो इससे आपकी मास्पेसियां का तेजी से विकास होगा खजूर और दूद में प्रोटीन होता है जिससे आपकी मसल्स गेन हो सकती है इसके साथ ही दूद में केल्सियम और खजूर में मेंगनिसियम होता है जो हड्डियों को मजबूती प्रदान करता है आनि खजूर का दूद, कॉमिनेशन, मास्पेसियों और हड्डियों को मज़ूद बना सकता है दुखसरा, एनेमिया एक ऐसी समस्य है जिसमें सरीर में खून की कमी होने लगती है इस इस्तिती में रोगी को थकान, कमजूरी जैसे लक्षोनों का सामना करना पड़ता है लेकिन अगर आप रोज रात को दूद में खजूर भिवो कर रख देंगे और सुबह उटकर इनका सेवन करेंगे तो इनसे आप एनेमिया के लक्षोनों को भी कापी हद तक कम कर सकते हैं खजूर में मौजूद आइरन एनेमिया के लक्षोनों को कम कर सकता है इसका तीसरा फाइदा है, अगर आपको पाचन से जूड़ी कोई समस्या है, तो भी आप खजूर, खाली पेट, दूद में भेगे हुए खजूर खा सकते हैं, दरसल खजूर में फाइबर अधिक पाया जाता है, तो आतों को मजबूत बनाता है, मलत्याक को भी आसान बनाता ह खजूर खाने से पाचन से जुड़ी समस्यों में का भी हद तक आराम मिल सकता है इससे कब्ज और गैस की समस्य से छुटकारा मिल सकता है नमर चार इसका फाइदा है दूद में कैल्सियम होता है उहीं खजूर में मैंगनेसियम और बिटामन 26 पाय जाता है ऐसे में अगर आप सुबह दूद में भीगे हुए खजूर खाएंगे तो इससे आपकी हड़ियों को मजबूती मिलेगी रोजाना दूद में भीगे हुए खजूर खाने से आप जोडों के दत से भी राहत पा सकते हैं इसका पांचपा फाइदा है अगर आप दूबले पतल हैं और कमजोर हैं तो आप दूद में भीगे हुए खजूर खा सकते हैं खजूर में काप्स कैलोरी अधिक मात्रा में पाय जाते हैं जो बेट गेन में मदद कर सकते हैं बजन बढ़ने की चाहत रखने वाले लोग रोजाना खजूर और दूद का सेबन कर सकते हैं अगर रोजाना दूद में भीगे हुए खजूर खाएंगे तो आपको धीरे-दीरे बजन बढ़ने में मदद मिल सकते हैं अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ दूद में खजूर भिगो कर कैसे खाएं खजूर को दूद में भिगो कर खाने से आपको अनगिनत लाब मिल सकते हैं इसके लिए आप रात को एक गलास गुनगना दूद लें उसमें चार-पांच खजूर डाल दें और सुबह तक ऐसे ही छोड़ दें अब सुबह उठकर इस दूद का उबाल लें और फिर खजूर को खा लें आप इस दूद को भी पी सकते हैं आप चाहें तो बीना उबाले भी दूद में भीगे हुए खजूर खा सकते हैं यह उपाय जो लोग सेक्स में कमजोर हैं बिष्टर पे जाते ही अगर उनका पानी निकल जाता है वो लोग भी उज़ कर सकते हैं और दो तीन महने के बाद आपको रिजल्ट अच्छा मिलेगा आप डेली अगर दूद पीते हैं तो भी आपको इसमें फाइदा होगा आप काफी दिर तक आपने वाइक के साथ जादा दिर तक आपने वाइक पे साथ रुक सकते हैं जादा दिर तक आप सेक्स कर सकते हैं तो भी आप यहाँ पे यह यूज कर सकते हैं तो यह था हमारा आज का वीडियो, आपको कैसा लगा, अगर वीडियो अच्छा लगा हो, तो हमारे वीडियो लाइक करें, और जिन्होंने अभी तक सब्क्राइब नहीं किया, वो सब्क्राइब कर लें, और बेल आइकून की घंडियो बजा दें, जिससे हमारे आने वाले सबसे पहले आपका अस पहुँचे, धर्नाबाद.